फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous war poet Siegfried Sassoon की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है I stood with the dead. Friends, Siegfried Sassoon जो हैं ये अपनी पोएम्स में वॉर के horror और उसके इफ़ेक्ट्स को डिस्क्राइब करने के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हैं। तो ये पोएम भी उनकी बाकी पोएम्स की तरह वॉर के एडवर्स इफ़ेक्ट्स को दिखाती है कि किस तरह जंग में लोगों की डेथ होती है, जो सोल्जर्स हैं, जो ब्रेव सोल्जर्स हैं वो मारे जाते हैं और मरने के बाद क्या होती है, उन्हें डिग्निटी के साथ दफनाया भी नहीं जा पाता है। चारों तरफ जंग का माहौल रहता है और जो सोल्जर्स हैं उनकी लाशें यूं ही बिखरी पड़ी रहती हैं। उन्हें सही तरीके से उन्हें बरी करना, उन्हें अंतिम संस्कार उनका करना, इसमें काफ़ी परेशानी होती है। लेकिन इन सब के बीच में पोएट जो हैं उनकी थॉट्स कुछ अलग दिशा में चल रही है और वो क्या कुछ फील कर रहे हैं इस horror को देख के, इस बारे में इस पोएम में बताया गया है। फ्रेंड्स, ये जो पोएम है ये 12 लाइंस की है, छोटी सी पोएम है और 3 क्वाट्रेन्स यानी 4 लाइन स्टैंजा में बांटी गई है। हर क्वाट्रेन की राइमिंग स्कीम है ए बी ए बी। साथ ही फ्रेंड्स, अगर बात करें इस पोएम की थीम की तो हम कह सकते हैं ये होगी the horror and adverse effects of war, यानी जंग का जो इफ़ेक्ट होता है, जंग की जो बुराई होती है, उसे ही इस पोएम में डिस्क्राइब किया गया है। फ्रेंड्स, Siegfried Sassoon एक इंग्लिश पोएट, राइटर और सोल्जर थे। उनका जन्म हुआ था 8 सितंबर 1886 में और उनकी डेथ हुई थी 1 सितंबर 1967 में। वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के one of the leading poets माने जाते हैं और उनकी फेमस वर्क्स में the old huntsman, the road to ruin, memoirs of an infantry officer, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। I stood with the dead, so forsaken and still. यहाँ पर पोएट कहते हैं कि मैं उन डेड पीपल के साथ, उन मरे हुए सोल्जर्स के साथ खड़ा रहा जो कि क्या थे, फोरसेकन थे, उन्हें भुला दिया गया था और साथ ही स्टिल थे, यानी बिल्कुल हिल नहीं रहे थे। चूँकि उनकी डेथ हो चुकी थी तो वो बिल्कुल स्टिल थे और अब चूँकि वो जंग में और नहीं लड़ सकते थे तो उन्हें भुला दिया गया था। तो हम समझ सकते हैं मरे हुए सोल्जर्स के साथ यहाँ कैसा बिहेव किया गया है। When dawn was grey, I stood with the dead. जब सुबह सुबह का समय कैसा था, ग्रे कलर का था, तब भी मैं डेड पीपल्स के साथ खड़ा रहा।
Friends, dawn was grey, इसका यहाँ पर दो मीनिंग होता है। पहले तो जब सुबह का समय होता है तो वो ग्रे नहीं होता, येलोइश होता है या ऑरेंज कलर हम कह सकते हैं, सूरज की पहली किरणों से आता है। लेकिन यहाँ पर डॉन डिफरेंट है, ग्रे कलर का है, इसलिए क्योंकि सूरज नहीं निकला है बल्कि आसमान में बादल छाए हुए हैं और वो सूरज की रोशनी को रोक रहे हैं, तो इसलिए ग्रेश कलर हम एटमॉस्फेयर में देख सकते हैं। साथ ही ग्रे जो होता है वो सैडनेस को सिंबलाइज करता है, दुख को, ग्रीफ को सिंबलाइज करता है। तो यहाँ इन सोल्जर्स की डेथ को भी डिनोट करने के लिए ग्रे कलर का यूज़ हुआ है। And my slow heart said you must kill, you must kill, soldier soldier morning is red. और मेरा ये जो धीमा दिल था, ये जो मेरा दिल था जो थोड़ा वीक था, जो इन चीज़ों को देख नहीं पा रहा था, वो क्या कह रहा था कि you must kill, क्योंकि तुम एक सोल्जर हो तो तुम्हें मारना ही होगा, तुम एक सैनिक हो, अपना फ़र्ज़ निभाओ, सैनिक बनो और जाओ जाकर दुश्मन सेनाओं को मारो, क्योंकि soldier soldier morning is red, क्योंकि ये सुबह कैसी है, ये रेड है। और यहाँ रेड का मतलब किससे है, तो ब्लडी से है, यानी खून से भरी हुई। जंग का माहौल है, सभी सोल्जर्स जो हैं वो दूसरी आर्मी के सोल्जर्स की जान ले रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो पोएट है, स्पीकर है, वो भी एक सोल्जर है, उसे भी अपने सोल्जर होने का फ़र्ज़ निभाना होगा और उसे भी आगे बढ़कर दूसरे अपोजिट आर्मी के जो सोल्जर्स हैं उनकी जान लेनी होगी। On the shapes of the slain in their crumpled disgrace. Friends, यहाँ पर स्लेन का मतलब है मरे हुए सैनिकों से। तो जो मरे हुए सैनिक हैं वो क्रम्पल्ड हैं, यानी एक ही जगह पर उनकी सभी की लाशें पड़ी हुई है बहुत ही ज़्यादा टाइटली और डिसग्रेसफुल तरीके से, यानी उनकी लाश को, उनकी जो डेड बॉडी है उसे सही तरीके से रखा नहीं गया, बल्कि उनके साथ क्या किया गया, उनकी बॉडी को यूं ही छोड़ दिया गया है, किसी भी एंगल में मुड़ी हुई, किसी भी तरह से उनकी डेड बॉडी पड़ी हुई है। I stared for a while through the thin cold rain. Friends, हमने पहले ही पढ़ा था कि डॉन जो है ग्रे कलर की है, आसमान में बादल छाए हैं, तो अब क्या हुआ है, हल्की हल्की बारिश होने लगी है, ठंडी ठंडी बारिश की बूंदें पड़ रही हैं और उस बारिश में भी खड़े होकर ये जो स्पीकर हैं वो उन डेड बॉडीज़ को देख रहा है, उनकी जो डिसग्रेसफुल कंडीशन है उसे देख रहा है। O lad that I loved, there is rain on your face and your eyes are blurred and sick like the plain. अब उन डेड बॉडीज़ को देखकर स्पीकर कहते हैं, O lad that I loved, यानी तुम वो लोग हो जिनसे मैं प्यार करता था। तुम्हारे चेहरे पर क्या है, बारिश पड़ रही है, ये जो बारिश की बूंदें हैं तुम्हारे चेहरे पर पड़ रही है, तुम रोकने की कोशिश भी नहीं कर रहे हो, तुम्हारी आंखें जो हैं वो ब्लर्ड हैं। अब चूंकि इनकी डेथ हो चुकी है, ये सारी डेड बॉडीज़ हैं, तो इनकी आंखों में वो शाइन नज़र नहीं आ रही, बल्कि इनकी आंखें धुंधली हो चुकी हैं। और साथ ही कैसी हैं तो सिक लाइक द प्लेन, यानी बीमार तरह की रूखी तरह से इनकी आंखें लग रही हैं। और ये सब कुछ ये जो स्पीकर है वो नोटिस कर रहा है कि मरने के बाद ये जो सोल्जर्स जो अपनी देश के लिए अपनी जान गंवा बैठे हैं, आखिर इनके साथ ये कैसा सुलूक हो रहा है। I stood with the dead, they were dead, they were dead. यानी मैं उन मरे हुए लोगों के साथ खड़ा रहा, वो लोग जो मर चुके हैं, जो मर चुके हैं, मुझे पता है वो मर चुके हैं, मगर मैं फिर भी उनके साथ हूँ। My heart and my head beat a march of dismay. अब यहाँ मेरा दिल और मेरा दिमाग, ये दोनों क्या है, इसके बीच में एक मार्च ऑफ डिसमे है, यानी एक तरह की कह सकते हैं बैटल ऑफ थॉट्स हो रही है। मेरा दिल कुछ और चाहता है, मेरा दिमाग कुछ और चाहता है। दिमाग मेरा जो है वो कहता है कि इनके साथ गलत हो रहा है, इनके साथ खड़े रहो। दिल कह रहा है कि अपना फ़र्ज़ निभाओ, जंग में आगे बढ़ो, सैनिकों को मारो दूसरे सेना की। और यहाँ पर बहुत कन्फ्यूजन है। And gusts of the wind came dulled by the guns. Fall in, I shouted, fall in for your pay. और अचानक से क्या हुआ, गस्ट ऑफ विंड आई, यानी ज़ोरों से हवा चली और उनके साथ गन्स यानी गोलियों की चलने की आवाज़ें आईं। यानी अभी तक माहौल शांत था, लेकिन दोबारा से जंग स्टार्ट हो गई और फिर से गोलियों की आवाज़ें आने लगी। और इस पर ये गोलियों की आवाज़ किसकी थी ये हम लास्ट लाइन में समझते हैं, जब स्पीकर चिल्लाता है कि fall in, fall in for your pay, यानी मरो, अपनी करनी के लिए मरो, जो तुमने गलत किया है उसका तुम्हें सज़ा मिलेगा, उसके लिए अब तुम्हें मरना होगा। यानी ये गन्स किसने चलाए, तो ये स्पीकर ने चलाए। अभी तक स्पीकर कंफ्यूज था कि इसे करना क्या है, क्या इसे आगे बढ़ना है, क्या इसे मरे हुए लोगों के साथ रहना है, लेकिन आखिरकार इसने डिसाइड किया कि ये बदला भी हो जाएगा, ये अपना फ़र्ज़ भी निभाएगा, और ये कैसे होगा जब ये सामने वाली सेना को मारेगा। तो इसलिए वो आगे बढ़कर दोबारा से जंग में पार्टिसिपेट करता है और दुश्मन सेना को मारना शुरू कर देता है। यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। फ्रेंड्स इस पोएम के बारे में बहुत सारे जो क्रिटिक्स हैं उनकी अलग-अलग थॉट्स है कि क्या यहाँ पर इमोशंस रहे हैं पोएट के, क्या वो जंग में पार्टिसिपेट करना चाहता था, क्या उसका डिसीजन सही रहा है, और जो भी रीजंस हो, हम एक बात सही तरीके से यहाँ पर समझ सकते हैं कि जंग में जो मरे हुए लोग हैं उनके साथ कभी-कभी बिहेवियर जो होता है वो सही नहीं रहता, उनकी डेड बॉडीज़ को वो इज्जत नहीं मिलती जो वो डिज़र्व करते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी Siegfried Sassoon की poem I stood with the dead. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।